हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? देखिए, मैं जा रही हूँ प्रसाद चढ़ाने। मैं अपने मायके आई हूँ और मायके से पहली बार मेरा वीडियो बन रहा है।
देखिए मैं आ चुकी हूँ प्रसाद चढ़ाने। यहाँ पे मम्मी पहले से ही बना के रखी हुई है और मेरा वेट कर रही थी कि मैं बाबू को लेके आऊँ और वो प्रसाद चढ़ाए। तो देखते जाइए प्रसाद चढ़ गया है और मेरा बाबू इधर उधर कर रहा है। मम्मी लेके जा रही है मतलब प्रणाम करने के लिए। और देखिए ये मम्मी इसको बैठ के प्रणाम करवा रही है। इसी का मन्नत माना गया था, इसका तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब था ना, तो मेरी मम्मी मन्नत मांगी हुई थी कि बाबू ठीक हो जाएगा तो प्रसाद चढ़ाऊंगी। खीर वाला प्रसाद चढ़ाया जाता है। ये हमारे गांव का मलंग जी है, मलंग बाबा, उन्हीं का प्रसाद चढ़ाया जा रहा है। और देखिए ये मेरा बाबू प्रणाम कर रहा है, जितने भगवान जी है ना सबको घूम घूम के प्रणाम कर रहा है। और मस्ती भी चालू है इन लोगों का, देखिए कैसे कर रहे हैं लोग। और पहली बार मैं अपने मायके से वीडियो बना रही हूँ, मतलब मैं पहली बार अपने मायके आई हूँ ढाई तीन साल के करीब में, और आज मुझे वीडियो बनाने का मौका मिला अपने मायके आने के बाद। तो मैं सोची कि ब्लॉगिंग करती हूँ। और ये देखिए मेरे बच्चे हर जगह प्रणाम कर रहे हैं, हर जगह घूम के जहाँ जहाँ प्रसाद चढ़ाया गया था वहाँ वहाँ प्रणाम कर रहे हैं लोग। आप लोग भी दुआ करिए कि मेरे दोनों बच्चे हमेशा खुश रहें और हमेशा इनकी जोड़ी सलामत रहे। मेरे जुड़वा बाबू हैं और ये हमेशा परेशान रहते हैं, इनके वजह से मैं परेशान रहती हूँ, तबीयत वगैरह ख़राब रहते रहता है इन लोगों का। और, और ये प्रसाद चढ़ चुका है, अब हम लोग जाने के लिए निकलेंगे। और मेरा बाबू बोल रहा था कि मुझे आलू चप खाना है, तो देखिए मैं यहाँ दुकान पे आके बैठी हूँ, इन लोगों के लिए चप बनवा रही हूँ। गांव का तीखा तीखा चप बहुत टेस्टी लगता है, जो गुजरात में नहीं मिल पाता। तो आप लोग मेरे वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर करिए।